तो हेलो फ्रेंड्स, आइए इस वीडियो में बात करेंगे Gautam gems लिमिटेड के स्टॉक की। इस स्टॉक में 1.65 परसेंट की रैली आज देखने को मिली है और ये स्टॉक 14.79 की प्राइस पे trade कर रहा है एट नियरली 12 6 पीएम। तो आइए देख लेते हैं इस स्टॉक के इंपॉर्टेंट लेवल क्या है, रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट लेवल क्या रह सकते हैं और इसके फाइनेंशियल्स किस तरह के निकल कर आ रहे हैं। सारे डिटेल एक एक करके चेक करेंगे और एंड में हम आपको निवेश की राय भी देंगे, इसलिए एंड तक ज़रूर हमारे वीडियो के साथ बने रहिएगा, कोई भी पॉइंट मिस मत करें ताकि सारी वीडियो आपको अच्छी तरह समझ आ जाए। सबसे पहले नए आए हो हमारे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कर लें, इससे आपको हमारे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो अच्छी लगी इसे लाइक भी कर दें, आगे शेयर करना मत भूलें। तो आइए सबसे पहले इसके स्टॉक की परफॉर्मेंस देख लेते हैं। सुबह आज इस स्टॉक में बड़ी गिरावट भी हुई थी और 14 का लेवल एक बहुत ही बड़ा सपोर्ट जोन बनता ही दिखाई दे रहा है, क्योंकि जैसे ही ये स्टॉक 14 से नीचे गया तो इसमें अच्छी रिकवरी देखने को मिली हुई है। फाइव डे का डाटा देख लेते हैं। यहाँ पे पहले बहुत ही अच्छा मोमेंटम चल रहा था, लेकिन 15 का लेवल एक बहुत ही बड़ा रेजिस्टेंस लेवल है जिसके ऊपर ये स्टॉक टिक नहीं पाया है। जैसे ही ये स्टॉक 15 से ऊपर गया इसमें बड़ी गिरावट शुरू हो गई। तो ये स्टॉक आजकल बहुत ही रेंज बाउंड काम करता दिखाई दे रहा है। 13.86 का लेवल एक सपोर्ट जोन है, जबकि 15.31 का लेवल अब शॉर्ट टर्म में एक रेजिस्टेंस जोन बन चुका है, जबकि वन मंथ में देखो बहुत ही ज़्यादा वॉलेटिलिटी है, बहुत ही बड़ा इस स्टॉक में जो है वो up trend and down trend देखने को मिला है, क्योंकि कभी ये स्टॉक नीचे जाता है, कभी ये स्टॉक जो है वो नीचे गिरता दिखाई दे रहा है। तो एक बहुत ही रेंज बाउंड काम होता इस स्टॉक में दिखाई दे रहा है। यहाँ पे देखो ये जो स्टॉक है अपने रेजिस्टेंस एंड अपने जो सपोर्ट लेवल है उन्हीं के बीच में trade करता दिखाई दे रहा है, कंसोलिडेट कर रहा है। तो important लेवल पे फिर फोकस कर लें, 13.95 का लेवल लोअर लेवल पे बहुत ही बड़ा सपोर्ट जोन है, दैट इज़ नियरली 14 के अराउंड बहुत ही बड़ा सपोर्ट जोन है, जबकि 15.28 के राउंड अब इसका बहुत ही बड़ा रेजिस्टेंस लेवल है और ये स्टॉक इन्हीं लेवल्स के बीच में कंसोलिडेट कर रहा है। वन मंथ में 2.51% की ओवरऑल गिरावट है। सिक्स मंथ का डाटा देख लो, 14.34% की रैली जरूर हुई है। पहले इस स्टॉक में बहुत ही बुलिश ट्रेंड्स देखने को मिले थे, ये स्टॉक 25 के लेवल तक भी चला गया था, लेकिन उसके बाद बड़ी गिरावट के बाद इस स्टॉक में आजकल कंसोलिडेट चल रही है, जैसे हमने पहले बताया है। क्योंकि वन ईयर का डाटा देखें इस स्टॉक में जो है 33% की रैली देखने को मिल जाएगी। फाइव इयर्स में देखो नेगेटिव ट्रेंड है, तो ये स्टॉक एक हाईली वॉलेटाइल स्टॉक है।
तो आइए इसकी फाइनेंशियल परफॉर्मेंस एक बार डिटेल में चेक कर लेते हैं। पहले दिसंबर क्वार्टर के नंबर्स देख लो। इसके रेवेन्यू में 51 परसेंट की गिरावट देखने को मिली हुई है, लेकिन नेट इनकम ज़रूर डबल हो गई है, डबल से भी ज़्यादा हो गई है। 103 परसेंट के हिसाब से इसकी नेट इनकम बढ़ गई है, क्योंकि नेट प्रॉफिट मार्जिन में मल्टीफोल्ड जंप देखने को मिला है, 318 परसेंट की रैली देखने को मिली हुई है। तो कंपनी के एक्सपेंस कम होने के कारण मार्जिन्स ज़रूर इम्प्रूव हो गए हैं। तो इसी के कारण इसकी जो नेट इनकम है, नेट प्रॉफिट है, वो बढ़ गई है, डबल से ज़्यादा हो गई है। तो ये एक अच्छी इंडिकेशन है, कंपनी सही काम करती दिखाई दे रही है। तो यदि इसके लॉन्ग टर्म के फंडामेंटल देखें, यहाँ पे देखो इसकी अब पीई मल्टीपल्स बहुत ही सही हो चुकी है, क्योंकि पहले ये स्टॉक बहुत ही तेज़ी से बढ़ गया था तो इसकी वैल्यूएशंस भी हाई हो गई थी। आजकल इसका जो मार्केट कैप है 79 करोड़ के राउंड है, पीई मल्टीपल्स 24 के राउंड है, जबकि इंडस्ट्री के पीई मल्टीपल्स 60 के राउंड है। तो इंडस्ट्री के मुकाबले आजकल ये स्टॉक बहुत ही सस्ता है, आपको डिस्काउंट पे मिल रहा है, ये इसका सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है। और डेब्ट टू इक्विटी रेशो भी बहुत ही लो है, जबकि प्राइस टू बुक रेशो भी 1.24 के राउंड है। तो valuations are looking very very attractive, R O E percentage three point sixty nine percent के अराउंड चल रही है। तो आइए इसके फाइनेंशियल ग्रोथ का पैटर्न देख लेते हैं। पहले देखो इसके फाइनेंशियल्स में नेगेटिव ट्रेंड देखने को मिल रहा था from the last three quarter. December quarter के मुकाबले दिसंबर 21 में रेवेन्यू जरूर कम हो गया है, लेकिन सितंबर क्वार्टर के मुकाबले दिसंबर 22 में इसके रेवेन्यू में जंप देखने को मिला है। इसके कारण आगे हम स्टडी करेंगे। प्रॉफिट देख लो, प्रॉफिट जरूर बढ़ गया है क्योंकि कंपनी का एक्सपेंस जो है, एक्सपेंडिचर जो है वो कम हो रहा है, इसलिए कंपनी का जो इनकम है वो बढ़ रही है। तो यहाँ पे देख सकते हो इस कंपनी का जो प्रॉफिट है वो भी ऐसे तो क्लियर पैटर्न तो कोई नहीं है, कभी गिरावट होती है कभी रैली होती है। ओवरऑल पॉजिटिव ट्रेंड जरूर है in the year on year basis. तो यदि लास्ट वन फाइव ईयर्स की परफॉर्मेंस देखें तो इसका प्रॉफिट कहाँ से कहाँ पहुँच गया है। 2018 में इस कंपनी का जो प्रॉफिट था 0.08 था, जबकि 22 में इसके प्रॉफिट का जो वैल्यू थी दैट वाज नियरली 0.52 करोड़। तो लॉन्ग टर्म के FUNDAMENTALS, लॉन्ग टर्म की परफॉर्मेंस बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही शानदार है। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न भी देख लो, रिटेलर के पास 78.56 परसेंट का स्टेक है और प्रमोटर के पास 21 परसेंट के राउंड स्टेक है। लास्ट वन ईयर में प्रमोटर ने अपना माल बेचा है जबकि रिटेलर ने अपना माल खरीदा है। दोस्तों जब कोई स्टॉक हाई वैल्यूएशन में जाता है तो इवन प्रमोटर्स एफ I Is भी अपना माल सेल करते हैं, प्रॉफिट बुकिंग करते हैं, लेकिन हाई वैल्यूएशन पे रिटेलर फंस जाता है। तो यही चीज़ समझने की ज़रूरत है, इस चक्कर से बचने की ज़रूरत है, क्योंकि कंपनी देखो डिफरेंट टाइप के डायमंड्स की मैन्युफैक्चरिंग करती है, ट्रेडिंग करती है। क्योंकि दोस्तों ये कंपनी एक मेनली क्या कह सकते हो आप ज्वेलरी सेक्टर की कंपनी है।
डिफरेंट टाइप के जो डायमंड्स की ज्वेलरी है वो मैन्युफैक्चर करती है और उसकी जो है ट्रेडिंग करती है। एक अच्छी कंपनी है, लेकिन दोस्तों इस कंपनी का बिजनेस जो है वो उसमें वेरिएशन ज़रूर देखने को मिलती है, क्योंकि क्या होता है जब फेस्टिव सीज़न आता है, स्पेशली जो दिसंबर क्वार्टर होता है और मार्च क्वार्टर होता है, वहाँ पे इस कंपनी की जो परफॉर्मेंस है वो इम्प्रूव होती है, क्योंकि सेल्स वॉल्यूम भी बढ़ते हैं, इनकम भी बढ़ती है। लेकिन जब फेस्टिव सीज़न नहीं होता है तो कंपनी की परफॉर्मेंस जो है वो नीचे भी गिरती है। ऐसा ही इस कंपनी की परफॉर्मेंस में भी देखने को मिला हुआ है। यहाँ पे देखो इसका जो लास्ट वन ईयर का रेवेन्यू है कभी बढ़ रहा है, दिसंबर 21 के कंपैरेटिवली मार्च 22 में बढ़ा, फिर नीचे गिरा लास्ट थ्री क्वार्टर्स में, क्योंकि जून 22 सितंबर 22 ये फेस्टिव सीजन नहीं था तो इसमें रेवेन्यू नीचे गिरा, लेकिन दिसंबर 22 में फिर कुछ रिकवरी देखने को मिली। तो अब एक्सपेक्टेशंस है कि क्वार्टर फोर में, that is quarter four financial year 23 में कंपनी के नंबर जरूर पॉजिटिव आएंगे, क्योंकि फेस्टिव सीजन था, मैरिज सीजन था, तो इस कंपनी की सेल्स भी ग्रो होगी, प्रॉफिट भी ग्रो होगा। इसलिए आने वाले टाइम में अब अच्छी रिकवरी इस स्टॉक में देखने को मिल सकती है। इसलिए आप इस स्टॉक में अपना स्टॉप लॉस लगा के अपना जो है वो पोजीशन बना सकते हो। यदि एक बार ये स्टॉक 15 के लेवल को पार कर गया, क्योंकि इसकी रेजिस्टेंस 15 से लेके 16 के बीच में है, तो यदि ये स्टॉक इस लेवल को पार गया फिर इसमें आपको 20 तक के टारगेट भी देखने को मिल सकते हैं विद इन नेक्स्ट सिक्स मंथ्स। तो इसलिए आप इस स्टॉक को अभी अकमुलेट कर सकते हो for a target price of rupees twenty, लेकिन आप अपना स्टॉप लॉस ज़रूर लगाना याद रखना। थैंक्स अगेन, मिलेंगे नई वीडियो के साथ। अभी तक यदि आप हमारे चैनल के साथ नहीं जुड़े हो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कर लें, इससे आपको हमारे आने वाले वीडियोस का जो नोटिफिकेशन है वो मिल जाएगा।